नमस्ते, मैं हूं उज्ज्वला और स्वागत करती हूं आप सभी का हमारा हिंदी चैनल creative fashion में। यहां पर आप सिलाई से जुड़े सभी वीडियोस फ्री में देख सकते हो।
तो ये सुंदर बेल स्लीव बनाने के लिए मैंने सबसे पहले हमारे नॉर्मल स्लीव का कटिंग करके लिया है। इसकी लंबाई मैंने कोहनी तक की रखी है, जैसे कि मेरी तैयार 12 इंच है तो एक इंच सिलाई के लिए एक्स्ट्रा लिया है। अब मैं साइड से इसकी फिटिंग की सिलाई लगा कर लूँगी। सिलाई मैंने लगा दी है, अब हम इसको सीधी साइड में पलट देंगे। अब ये पैटर्न तैयार है, इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रखेंगे। अब मैंने यहाँ पर सिंगल कपड़ा लिया है, इसकी लंबाई मैंने रखी है 28 इंच, क्योंकि मेरी तैयार बेल की लंबाई 11 इंच है। जितनी भी आपकी तैयार बेल की लंबाई है उसका डबल करके उसमें 6 इंच आपको मिलाना है, तो मेरा 28 इंच आया है। तो लंबाई और चौड़ाई सेम रखनी है, 28 28 इंच। अब मैं इसको फोर फोल्ड में फोल्ड करूंगी, मतलब चार तह में मैंने इसको फोल्ड किया है। इस तरह से फोल्ड करने के बाद ये इसकी खुली साइड रहेगी और ऊपर की तरफ बंद। तो बंद साइड की ओर टेप को रखना है और नीचे की तरफ देखिए कितना है, मेरा आया है 14 इंच। तो बस हमें इसी तरह से 14-14 इंच पर मार्क करते जाना है, गोलाई में मार्क करते जाना है, जैसा कि वीडियो में आप देख सकते हो। ये पूरा दूसरे कोने तक मैंने 14-14 इंच पर मार्क किया है। अब जो मार्किंग आया है उसको गोलाई दे देंगे। गोलाई देने के बाद बस उसके ऊपर से कटिंग कर दीजिएगा। तो ये हमारा पूरा राउंड शेप कट हो चुका है। अब ये खुली साइड है और ऊपर की तरफ ये बंद है, तो ये बंद वाले कोने में एक छोटा सा होल बना देंगे। ये बस छोटा सा ही होल करना है। अब मैं इसे खोल कर दिखाती हूँ। ये पूरा राउंड यानी गोल कट हुआ है। अब हम इसके ऊपर ये जो सेंटर का होल है इसे बराबर से सेंटर में रखते हुए अधिक का चिन्ह बनाएंगे, मतलब एक खड़ी लाइन और एक आड़ी लाइन, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हो। मैंने सबसे पहले ये लाइन बनाई है। अब उसके बाद एक आड़ी लाइन बनाएंगे, यानी ये बराबर से अधिक चिन्ह हो जाएगा, यानी प्लस का चिन्ह हो जाएगा। अब हम इसके बीच में से भी ये दो लाइंस बनाएंगे, तो ये कुछ स्टार के चिन्ह की तरह दिखेगा। तो यहाँ पर बस मैं सिंपली दोनों के बीच में से इस तरह से लाइन बना रही हूँ। अब ये लाइंस हमने किस लिए बनाए हैं ये मैं आपको थोड़ी ही देर में बता दूंगी।
लाइंस बन जाने के बाद सबसे पहले हमें एक काम करना है। एक तो हम राउंड में इसे पिको करके ले सकते हैं। अभी मैं पिको के लिए बाहर नहीं जा सकती तो मैं इसे डबल फोल्ड करके लूँगी। तो ये डबल फोल्ड कैसे करना है मैं आपको बता दूँगी। सबसे पहले मैं इसे सिर्फ सिंगल ही फोल्ड करूँगी, मतलब एक ही बार छोटा सा फोल्ड करके पूरे गोल में मैं सिलाई लगा लूँगी और उसके बाद मैं इसको डबल फोल्ड करूँगी, तो ये मुझे बहुत आसान होगा। तो मैं सिंपली इसको सिंगल फोल्ड करके पूरे राउंड में घुमा दूंगी। अगर आपके पास पिको का ऑप्शन है, पिको आप कर सकते हो, तो एकदम बारीक पिको आपको करके लेना है, ज़्यादा बड़ा पिको नहीं करना है। तो देखो मैंने पूरे राउंड में इसे सिंगल फोल्ड कर दिया। सिंगल फोल्ड करने के बाद अब मैं इसे और एक बार फोल्ड करूंगी और इसके ऊपर सिलाई लगा दूंगी। किसी भी अम्ब्रेला घेरा को अगर फोल्ड करना है, फोल्ड की सिलाई लगानी है, तो पहले सिंगल फोल्ड ही कीजिएगा, उसके बाद दूसरा फोल्ड लगाइएगा, इससे काम में फिनिशिंग आएगी। तो यहाँ पर मुझे डबल फोल्ड करने में आसानी हो रही है और फिनिशिंग भी आ रही है। तो मैंने पूरे गोलाई में डबल फोल्ड करके ले लिया है और ये राउंड तैयार है। अब ये जो लाइंस हमने बनाए थे उसमें से एक एक लाइन को इस तरह से दोनों हाथ से पकड़ेंगे, कपड़े को मोड़ेंगे और यहाँ से हमें एकदम किनारे से सिलाई लगानी है, मतलब कि हमें यहाँ पर पिन टक्स बनाने हैं। तो पिन टक्स कैसे बनाते हैं आप वीडियो में देख सकते हो, बहुत ही सिंपल तरीका है, बस किनारे से हमें सिलाई लगानी है। तो ये देखिए एकदम किनारे से मैंने सिलाई लगाई है, इससे हमारे एकदम नाजुक नाजुक पिनटक्स बन जाएंगे। तो बस सिंपली मैं किनारे से सिलाई लगा रही हूँ, मैचिंग धागा रखिएगा और ये पिनटक्स लगाकर तैयार है। अब मैं इसको खोलकर दिखाती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से ये पिनटक्स बन जाएगा। अब सेम इसी तरीके से बचे हुए जो भी लाइन्स है उनके ऊपर भी हमें पिनटक्स बनाने हैं। तो एक एक लाइन को इस तरह से दोनों हाथ से हम पकड़ेंगे, इसको मोड़ेंगे और एकदम किनारे से सिलाई लगाएंगे। एकदम सिंपल है। जब आप सिलाई की शुरुआत करते हो तो धागे को डबल लॉक करना मत भूलिएगा और जैसे ही एंड होता है वहाँ पर भी डबल लॉक करके धागे को तोड़ना है। तो दो पिनटक्स बन गए। सेम इसी तरीके से बाकी बचे हुए पिनटक्स भी मैं ले लूँगी। ये बहुत ही बनाने में सिंपल है।
हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में ये वाला बेल बटन दबाइए ताकि हर एक वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे।
और यहाँ पर एक एक करके सारे पिनटक्स मैंने बना दिए हैं। और ये इसका लुक इस स्टार की तरह दिख रहा है और बहुत ही सुंदर लग रहे हैं ये पिनटक्स। अब देखो आपको जितने बनाए हैं उतने ही रखने हैं तो भी ये सुंदर लगेगा। आपको एक एक और पिनटक्स लगाना है दोनों के बीच में तो भी आप लगा सकते हो, तो ये और अधिक सुंदर लगेगा, जैसे आपकी मर्जी। तो दो दो पिनटक्स के बीच में मैंने और एक एक मार्क किया है। इस तरह से हम चार मार्क करेंगे। तो ये चार मार्क मैंने कर दिए हैं। अब बस यहाँ से उस मार्क से आगे की तरफ भी हमें इस तरह से एक पूरी लाइन बना देनी है। इससे क्या होगा, दो दो पिनटक्स के बीच में और एक एक लाइन बन जाएगी। तो ये देखिए इस तरीके से। अगर आपको ये नहीं बनाने हैं तो आप ना भी बनाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जितने पिनटक्स रखे हैं, बनाए हैं पहले से, उतने ही रख सकते हो। तो मैं इसमें और बनाना चाहती थी, इसलिए मैंने और लाइंस बना दी। अब इसको भी मैं सेम उसी तरीके से फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा दूंगी और पिनटक्स बना दूंगी, जैसे हमने पहले लगाए थे। तो एक एक करके मैं पिनटक्स ले रही हूँ। सेम तरीका रहेगा, बस किनारे से सिलाई लगानी है। शुरू में धागे को लॉक कर देंगे और जहाँ पर सिलाई ख़त्म होती है वहाँ पर भी आगे पीछे करके धागा लॉक करना मत भूलना। तो यहाँ पर सारे पिनटक्स हो चुके हैं। अब इसका लुक आप देखिएगा कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है, जैसे छोटी-छोटी कलियां हमने ज्वाइन करती हो। अब देखो सीधी साइड से भी ये बहुत सुंदर लग रहा है। अब मैंने इसको इस तरह से फोर फोल्ड में फोल्ड किया है। अब ये जो स्लीव पैटर्न हमने बना के रखा था उसे मैंने लिया और उसे भी बीच में मोड़ दिया है। अब ये चार तय हो गए हैं। अब इसको मैं इस तरह से रखूंगी और यहाँ पर इस तरह से निशान बनाऊंगी। निशान बना दिया है, स्लीव को साइड में रखेंगे और ये जो निशान बनाए हैं इसे बस थोड़ी सी गोलाई देंगे, क्योंकि इस तरह से हम सीधा नहीं कटिंग कर सकते। इसको थोड़ी सी गोलाई देंगे जैसा वीडियो में देख सकते हो, और फिर इसके ऊपर से हम कटिंग कर देंगे। तो ये हो गया। अब मैं इसे खोल कर दिखाती हूँ। तो ये देखिए ऊपर का कोना भी इस तरह से छाते की तरह दिख रहा है, इसका आप लटकन वगैरह बना सकते हो। अब मैं इसको खोल दूंगी। खोलने के बाद ये सीधी साइड में देखो इस तरह से राउंड में बहुत सुंदर लग रहा है। अब ये स्लीव पैटर्न लेंगे और इसे इस तरह से यहाँ पर रखेंगे। आप कहीं पर भी रख सकते हो क्योंकि ये राउंड है बेल। अब ये पिंस लेंगे और इसे अटैच करेंगे। तो इस तरह से मैंने इसको अटैच किया है।
ये देखिए, आप डायरेक्ट सिलाई मशीन के ऊपर सिलाई भी लगा सकते हो और अगर आप नए नए सीख रहे हो तो इस तरह से पिंस लगा कर लीजिएगा या फिर हाथ से सिलाई कर दीजिएगा। तो पिंस मैंने दो से तीन पिंस लगा दिए। अब इसको मैं इस तरह से पलट दूंगी और ये बचा हुआ जो हिस्सा है यहाँ पर मैं एक से दो पिंस और लगा दूंगी, तो इससे सिलाई करने में आसानी होगी। अब बस करना क्या है, इसको राउंड में पूरा सिल देना है। इससे हमारी बेल हमारे स्लीव को अटैच हो जाएगी। तो बस पिंस को निकालते जाएंगे और राउंड में इसको पूरे गोलाई में सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगने के बाद ये देखिए हमारी बेल यहाँ पर इसको अटैच हो गई है और ये बहुत सुंदर हमारा स्लीव पैटर्न तैयार है। बहुत बहुत सुंदर लगता है। प्लेन कपड़े के ऊपर ये और भी सुंदर लगेगा। तो ये देखिए इसका लुक। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। इस स्लीव को ट्राई ज़रूर करना और वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना। Bye bye.